तो भाई आज वीडियो शुरू करने से पहले ना कुछ बात करेंगे और बात पहले इस लाइन से करेंगे, जो बोएगा वही काटेगा, तेरा किया आगे आएगा, हैं। <laughs> तो भाई साहब देखिए, कुछ लोगों को बहुत ज़्यादा गलतफहमी, तो समय समय पे ना उनको एहसास कराते रहेंगे कि कर्मा का होता है, कोई ट्रांसफ़र वगैरह नहीं होता है। तो आप लोग भी समय समय पे बताते रहिए, क्योंकि देखिए अगर कोई जानकारी अधूरी लेकर यहाँ पर प्रवाहित कर रहा है तो उसको करेक्ट करना आपका काम है। क्योंकि सोशल मीडिया पे गलत जानकारी दे रहा, ना जाने कितने अंधभक्त, मतलब कितने टरू वाले सोचें कि हम सारा अपने घर में अत्याचार मचाएंगे, उसके बाद मेरी सास या मेरी ननद या फिर कोई अगल बगल वाला पड़ोसी इधर उधर बतियाएगा और मेरे पाप, मेरे जितने भी करे धरे वाली चीज़ें होंगी जो कि मैंने गलत करा होगा, वो किसी और के ऊपर चढ़ जाएंगे। तो ऐसा जिसको भी लगता है, पता चले ऊपर जाए, कढ़ाई में तला जाए, पकौड़ा बन के हैं, कोड़े पड़े। इससे अच्छा है कि भाई जो टरू वाले हैं उनके लिए तो हम कुछ ना कुछ यहाँ पर मापदंड स्थापित कर सकते हैं, सही चीज़ बताए के। बाकी अब कुछ लोग गलतफहमी का शिकार हैं तो उनको रहने देते हैं, कोई बात नहीं। अब तब की तब देखी जाएगी, जब वह ऊपर जाएंगे हम सारे ऊपर जाएंगे, है ना, तब देखते हैं क्या होता है हिसाब किताब है। चित्रगुप्त की का लेखा जोखा की के ऊपर ट्रांसफ़र करते हैं और की के ऊपर नहीं करते हैं, किसका कर्मा किसको मिलता है। चलिए जी अभी बात कर लेते हैं। पहले तो हम बात करेंगे जिज्जा जी की 2 मिनट के लिए, उसके बाद करेंगे भाई साहब झूठ की दीवानी जो करे हैं पानी पानी करके अपनी शैतानी। <laughs> भाई झूठ की दीवानी के हाल हैं बेहाल, सुर है न ताल। कुछ ऐसी बातें आपको बताएंगे जो आप सुन के थोड़ा सा मंद मंद मुस्कुराएंगे। उससे पहले भाई साहब आज मैंने कागजी जिज्जा का टाइटल देखा, तो उस टाइटल में मैंने देखा पुलिस वुलिस का कुछ केस था कि भाई पुलिस को कॉल की गई, बहुत ज़रूरी था भविष्य के लिए, फ्यूचर के लिए, कुछ ऐसे उनका जो है टाइटल था। फिर मैं गई। अब वहाँ पर मैंने देखा कि भाई जो कंचन का बेटा है वो बिन बताए सब लोग अपने अपने में बिज़ी थे, उसको खाना था कुछ चाव माव वाली चीज़ें जो कि बच्चों को पसंद होती हैं। फिर जी बिना बताए वो पहुंच गया दुकान, दुकान वो भी 200 किलोमीटर, 200 किलोमीटर और दैयर दैया यू कहाँ निकल गया भैया, मतलब लग रहा है हमारी जिज्जी का असर हमारे ऊपर हो रहा है, मतलब 200 मीटर। अब वहाँ पे रोड भी है और अच्छी खासी बड़ी रोड जिस पे ट्रक्स भी चलते हैं, बसेस भी चलते हैं और भाई 4 व्हीलर 2 व्हीलर तो चलते ही चलते हैं। तो वो रोड क्रॉस करके अकेले चला गया। अब इतना बड़ा बच्चा भी नहीं है कि वो सारी चीज़ें ये कर सकता है। तो जब आए गए तो उनके अच्छे से भैया बढ़िया से खैरियत पूछी गई, जो कि बहुत है ज़रूरी।
तमाम सब्सक्राइबर्स बोल रहे थे कि नहीं ऐसे नहीं बोलना चाहिए, ऐसे नहीं करना चाहिए। मेरे हिसाब से बिल्कुल सही किया गया। अगर ऐसे डांटा नहीं जाएगा तो कल को ये भी इंडिपेंडेंट हो जाएंगे। इंडिपेंडेंट के अच्छे अच्छे नमूने हम देख रहे हैं। अब ऐसे बच्चों की गलती पर ना डांटना, उनको ऐसे बस प्रोत्साहन देना कि अरे वाह मेरा बेटा तो शाबाश, कितना अच्छा काम किया है, रोड के वही पार जाए के हैं सुपर हीरो बन के तू पैकेट ले आया, तो ऐसे पे पीठ थपथपानी नहीं जी, दो चपात लगानी। अब जिसको जो सोचना है सोचे, बच्चों के ऊपर माता पिता का अधिकार होता है, तो यहाँ पर डांट लगाना बेहद है ज़रूरी। तो ऐसे अगर आपके भी बच्चे थोड़ा ज़्यादा आपकी हाथ से निकल रहे हैं, मतलब इंडिपेंडेंट बन रहे हैं वो भी जिज्जी जैसा, तो थोड़ा सा कंट्रोल में रहने का, मतलब उनको रखने का, नहीं तो कल को आपको लेने का देना पड़ जाएगा। फिर भाई बड़कन्नी जिज्जी और हमारे जिज्जियों जैसे लोग बन जाएंगे और आप मम्मी जी से, जैसे मम्मी जी हैं उनके तरह भाई असक्षम हो जाएंगी, कुछ कह ना पाएंगी, व्यक्त ना कर पाएंगी और अपने मुंह पे टेप लगाने की बात आप भी दोहराएंगी। तो इससे अच्छा है कि पहले सही गलत में संबंध जो है वो समझाओ, बच्चे को बताओ जहाँ पे डांट की ज़रूरत है डांटो, जहाँ पे समझाने की ज़रूरत है समझाओ। ना डांट ना मार ना समझाना, एक चीज़ से काम नहीं चल पाता। मिश्रण भाई साहब मिश्रण है, यही काम आता है। जहाँ पे डराने की ज़रूरत वहाँ डराना भी पड़ता है। तो चलिए जी अब आते हैं ज़रा झूठ की दीवानी पे। अरे दैया दैया, हालात बिगड़ गए, ख्यालात बिगड़ गए। जिज्जी के व्यूज़ देख के तो हमरे <laughs> देवता तर गए। भाई साहब जिज्जी के जो व्यूज़ हैं भाई बड़ी मुश्किलात से 11,000 मैंने देखे हैं और अब तक 12,000 हो गए हों तो दूसरी बात है। बताओ जिज्जी ने इतने ज़्यादा इस समय वहाँ पर षड्यंत्र रच रखे हैं, मम्मियों के न जाने का का उन्होंने प्रपंच कराए, मम्मियों से न जाने का का कठपुतली बनाए के उनको डमी की तरह ट्रीट करा, कबो ऐसे कबो वैसे। भाई घर से लेके दुल्हन को लेके और न जाने का का चीज़ों को लेके सवालात दाग दिए। एक अच्छी सास और खतरनाक खतरनाक सवाल करे, जिससे अगर मम्मी जी कुछ दिन और ये एपिसोड चालू रखते हैं ना, तो भाई साहब आने वाले टाइम में बग्गा और बग्गी के घर में एक और कहानी उत्पन्न हो जाती, जिसके लिए पूरे तरीके से जिम्मेदार कौन होती? भैया झूठ की दीवानी। वैसे कपिल शर्मा का शो नेटफ्लिक्स पे आ चुका है और इस बार गुत्थी नए अवतार में आई है ढपली बन के। जिसने नहीं देखा है एपिसोड 1 आ चुका है, जाए के देखो, मज़ेदार बिल्कुल। भाई साहब ये वाली जोड़ी 6 साल बाद आई है, मतलब कपिल और गुत्थी जब तक लड़ाई हो गई थी, अरे वही अपने सुनील भाई साहब, तो अब आ चुके हैं। तो मैंने तो कल रात में पहला एपिसोड देखा, एकदम मस्त बिंदास। आपने नहीं देखा तो देख डालना, नेटफ्लिक्स पे मिल जाएगा आपको पूरा फुल एपिसोड। फ़िलहाल हम बात करते हैं अपनी झूठ की दीवानी के फुल एपिसोड की। <laughs> मतलब फुल एपिसोड का भाई देखिए उसमें जो क्रियाकलाप है उसके बारे में हमको बात नहीं करना है, क्योंकि देखिए उसमें कुछ ऐसा होता नहीं है। वही मम्मी जी को घुमाना, मम्मियों को चाय पिलाना, मम्मियों से कुछ विवादित बयान दिलवाना और ज़्यादा से ज़्यादा मम्मियों को घुमाने ले जाना, कबो कबो समोसे तो कबो कबो इधर उधर बातें बनाना। इसके अलावा देखिए उनके एपिसोड्स में कुछ होता नहीं है। लेकिन OCD सफाई सफाई करते जो जनता ने इनकी क्लास है लगाई, अब इनके दिमाग का सफाया हो जाएगा भाई। ये सोचते हैं कि हम यहाँ पर कुछ भी मनगढ़ंत बातें बोलते रहेंगे और लोग हमको वो सच समझेंगे, तो ऐसा हमेशा नहीं होता है भाई। हैं, जो जनता जनार्दन है बेहद अच्छे तरीके से आपको पहचान जाती है आपकी हरकतों के माध्यम से, और अब तो इतना अच्छे से पहचान गई है जनता कि अब तुमसे कन्नी काट रही है। अब कितनी कन्नी काट लिया। इसीलिए कहते थे जिज्जी बड़ा कौर खा लियो, लेकिन बड़े बोल ना बोलो, लेकिन तुमने वही करा, तुमने बड़ा कौर तो खैबे करा, बड़े बोलो बोले, और बोल का देख लो का है, हैं? हमें अब का बताएं, बड़ी मुश्किलात से इतना सब कुछ करने के बाद इतना व्यूज आता है। सब्सक्राइबर्स देख के तो हमको बहुत ज़्यादा शर्म आती है जिज्जी के, हैं कितने सब्सक्राइबर्स और उनका कितने परसेंट लोग देख रहे हैं। काश कि हमारी जिज्जी ने ये सब कहानी ना करा होता। जैसे पहले ये वीडियोस बनाती थी जिसको सब्सक्राइबर्स पसंद करते थे, अरे वो वाले नहीं, वायरल वाले नहीं, वो तो अब जिज्जी ने हटाए दिए हैं। का का दिखाए दिखाए इन्होंने अपने जो यहाँ पर लाइमलाइट में आई हैं। वायरल होने के भी ट्रिक होते हैं दर्शकों। 2017 में ये जो जिज्जी ने वायरल वाली ट्रिक अपनाई थी, सबके बस की बात नहीं है, तो उस तरीके से जिज्जी हमारे वायरल हो गई थी। अब बताने को कुछ भी बताएं कि एकदम से हमारी रेसिपी वायरल हो गई फलान धमाक, लेकिन जो देखते हैं उनको बहुत अच्छे से पता है। सारी जिज्जी वीडियोस पुरानी वाली पब्लिक कर रही, वो वाली भी कर दो हैं। कैसे गजब गजब के थंबनेल लगाती थी भाई साहब, मतलब नहीं नहीं नहीं। खैर जिज्जी ने जो ड्रामा रचा था ना कि इतना भी मेरा फर्श गंदा नहीं है, जो लोग इतना ज़्यादा बोल रहे हैं कि तुम्हारी फर्श गंदी गंदी, मैंने ज़रूर साफ़ किया होगा लेकिन ग्लू लगा होगा फलान धमाक। इन्होंने लोगों को गुमराह करने की कोशिश करी, फिर का जी लोगों का गुस्सा टूट पड़ा है। हो सकता है मैं इतना क्लीनिंग करती हूँ तो हो सकता है कि मेरे अंदर OCD हो। जिज्जी ये OCD तब कहाँ चला जाता है जब तुम यहाँ छोड़ के अपने मायके जाती हो, जो जहाँ पड़ा होता है विगत 2 बार से तो तुमने कुछ नहीं करा, वहाँ पर तुम्हें देखकर OCD नहीं होता कि भाई यू बाहर का दुआरा गंदा है, अंदर का चौबारा गंदा है, छत गंदी है, हैं? वहाँ OCD कहीं चली जाती है का? <laughs> और हमको तो बस जिज्जी का ससुराल याद आता है। जब मम्मी जी गई थी बड़कन्नी की ससुराल, मतलब बड़की बहुरिया के ससुराल, वहाँ कुछ शादी ब्याह था भाई, चूल्हे पे छोटकन्नी बड़कन्नी ने मैगी बनाई थी, वहाँ पे बिल्कुल लीप लिपाया गया था।
और सब कुछ इतना गंदा गंदा दिखा रही थी। दरअसल वहाँ का ये इसलिए दिखा रही थी कि लोग कहें कि यार जेठानी कितने गंदे से रहते और देवरानी देखो, मतलब हमारी जिज्जी एक एक चीज़ चमकाती रहती है। कुछ टूटा दिखा रही, फर्श टूटा हुआ, टैप गंदा, किचन के अगल बगल इतना ज़्यादा पड़ा हुआ सामान बिखरा हुआ दिखाई थी। एक बार बहुत तैयार व्यार होकर गई थी, हैं, एकदम सूट वूट पहन के कि आज जा रहे हैं मम्मी जी का काम करा वहाँ सफाई करवाने। एकदम सूट वूट पहनी थी वो एकदम बढ़िया 10-12 हज़ार का चमचमाहुआ सूट जो है बर्थडे में एक बार पहन चुकी हैं। काजल वाजल लगाई थी और बग्गे से पूछी भी थी कि मैं कैसी लग रही हूँ, बग्गे ने कहा था बागड़ बिल्ली कहीं की। <laughs> देखो हमने नहीं कहा, बग्गे ने कहा। अब कहा पता टरू वाले रिसिया जाए, यहाँ गाली गलौज करने लगा, इसलिए देखो भैया हम नोट करके विज्ञप्ति जारी कर देते हैं कि कहा किसने, है ना। तब भाई वहाँ पे देखा मम्मी जी काम कर रही हैं। अरे छुटकन्नी भी शायद गई थी कि नहीं गई थी, लेकिन बड़कन्नी ज़रूर गई थी। अब बड़कन्नी इधर उधर दो चार कटोरिया बर्तन गिलास उठाए के बस उसने स्टैंड में रख दिए, बस इसका काम हो गया, सिर्फ इतना ही काम दिखाया। दर्शकों इनकी उस टाइम OCD किधर जाती है, कहाँ जाती है, आज तक हमको तनिको समझ में नहीं आया। तो इसीलिए भाई जनता जनार्दन को भी समझ में नहीं आया। अब जनता ने फिर इनकी भरपूर क्लास लगाया, जितने भी लोग आ रहे हैं वही लगा रहे हैं, बाकी लोग तो अब इधर देखने नहीं आ रहे हैं। फिर का जी जो इतना ज़्यादा OCD कर रही थी, एक विदेश से हमारी एक लोग हैं जिज्जी, उन्होंने कॉल, इनको कॉल कह रही हूँ, सॉरी आजकल हमारे ज़्यादा जुबान लुड़खुड़ाए रही है। कॉल तो इनके जो दीदी वाले होते हैं ना, इनके जो टरू वाले सब्सक्राइबर होते हैं, जो इनके कुछ दोस्त बन गए हैं, जो कि अच्छे अच्छे नाम लिया करते हैं, शिखा दी और न जाने का का, तो ऐसे लोग सब्सक्राइबर्स इनके अब का बन गए हैं, फ्रेंड्स बन गए, तो ये कॉल करते हैं। इनको कोई बताता है फ्रिज ऐसे लगाओ, कोई कहता है तुम अपना बेड वैसे लगाओ, वो लोग कॉल करते हैं। तो इन्होंने तो फ़िलहाल कमेंट्स के माध्यम से ही जिज्जी की क्लास लगाई दी। इनका कहना है कि भैया देखो तुमको OCD पोसीडी नहीं है, ये सब फालतू का बकवास ना करो, तुम्हारा बालकनी कितना गंदा है और तुम्हारा कपबोर्ड है देख लो तो कहीं आ जाए भाई, तुम्हारा सिंक कितना डर्टी है, आसपास का एरिया देख लो। और इतना नहीं, इन्होंने इनको इनवाइट भी कर लिया, वो भी अब्रॉड है, कि आओ फिर तुमको दिखाते हैं कि सफाई होता का है, एक एक चीज़ कैसे नीट एंड क्लीन होती, कैसा चमचमाता है, हैं? बस OCD OCD, बस कुछ भी बकवास करने के दे दो। मतलब जिज्जी आपको हर तरह के लोग हर जगह के लोग देखते हैं, तो ऐसी सेंसलेस बातें <laughs> ना ही किया करो कि ना लोग तुम्हारा है कि यहाँ पे क्लास लगा दें, हैं। थोड़ा सा ढंग की बातें कर लिया करो। समझ रहे हैं कि 15-20 मिनट का वीडियो बनाना कोई आसान काम होता है, लेकिन भाई कुछ ऐसी बातें कर दोगे तो भाई जिसको पता है वो आए के तुमको यहाँ पर अच्छे से जानकारी दे देगा। तो इन्होंने ऐसे ही जानकारी दे दी।
आजकल भाई इनके घर में सिर्फ एक ही काम चलता है, पुरानी फिल्में दिखाई जाती हैं। कल मम्मी जी को दिखाई जा रही थी राजा हिंदुस्तानी। हाय हाय मम्मी जी, उसमें से कौन सा करेक्टर आपको पसंद आया? हाँ, वो चाची जी हैं जो उनकी कौन सी स्टेप मदर थी करिश्मा कपूर की, कहीं वही वाला किरदार तो नहीं पसंद आया, या फिर कौन सा आया? आज जिज्जी पूछ के ज़रूर बताना। अब जो आप मूवी दिखाती हो मम्मियों को तो उसके बारे में भी थोड़ा सा विवरण ले लिया करिए, या ऐसे सिर्फ मूवी दिखाए कि आप बात ख़त्म कर देती हैं। और कुछ लोगों ने और बता दिया कि भाई इसको OCD नहीं कहते हैं, कुछ लोगों की ऐसी पर्सनालिटी होती है, हैं। अरे आप लोगों की पर्सनालिटी तो भैया पहचानना मुश्किल है, नामुमकिन है, हैं। कब कहाँ तुम्हारे सबकी पर्सनालिटी चेंज हो जाए। देखिए इनकी सबकी जो सफाई होती है वो अपना घर पराया घर देख कर होती है। अब जिसको मान लेते हैं ऐसी बीमारी भी है तो वो हर जगह होगी ना। अगर वो रिश्तेदार के घर में भी जाएगा, अपने ससुराल जाएगा या फिर मायके जाएगा, हर जगह पे उसको ये बीमारी होगी। ऐसा थोड़ा है कि अपना घर देख के उसको ये सब बीमारी हुए हैं। मतलब देखो जीजी ऐसी हरकतें काहे करती हो कि तुम्हार पोलम पट्टी खुल जावे, तुमको लोग आए कि यहाँ पे ऐसे बोलें, अच्छा लगता है का जी? हमको बिल्कुल भी नहीं अच्छा लगता कि आपको कोई ऐसे बोले। आखिरकार आप हमारी बड़कन्नी जिज्जी जो ठहरी हैं, अब छोटकन्नी का देख लो। आजकल तुम्हारे नक्शे कदम पे चल रही है, लग रहा है कि उसको अब अपना वीडियोस में व्यूज़ चाहिए नहीं। जैसे कि आपके हालात जज्बात तभी बिगड़े जब आपने कहा था कि भाई हमको अनसब्सक्राइब कर दो, हमको मत देखो, हमको कोई समस्या नहीं है। और तमाम भैया हमारी छोटकन्नी जिज्जी के भी तमाम आते हैं टरू वाले, तो भैया जिज्जी के पास बोल गए हैं कि हैं अपनी जिज्जी के बारे में, अपनी सिस्टर के बारे में भी तनिक बहुत कबो कुछ बोल दिया करो हैं। तुम तो अपनी ख्याली दुनिया में मस्त हो, व्यस्त हो हैं, उसकी जिंदगानी कहानी किधर चल रही, कबो इमोशनल हो रही, कबो कुछ कर रही है। वैसे वो बेचारी नहीं है, अबला नहीं है, वो तबला है भाई साहब। वो ऐसी अबला नारी है जो अच्छे अच्छों का अब तक तबला बजा चुकी है और न जाने कितने लोगों का बजाने की सोच रही है। आजकल रिएक्शन वालों का तबला बजाने का सोच रही है भाई। आजकल हमारी जिज्जी रोस्टिंग कर रही है, वो भी रिएक्शन वालों की, कि तुम ऐसे प्राणी हो, तुम वैसे प्राणी हो, तुम संसार में एक बुराई हो, तुम हमारे पाप धोने के लिए यहाँ पर आई हो। ऐसी ऐसी बातें उसके दिमाग में आ गई हैं, का ही बताएं दर्शकों। कल जो जिमी कंद भैया, जिमी कंद खीरा मम्मियों का इतनी बार भाई साहब इतना सा तेल दिखावा गया था कि इतने तेल के अलावा हमारे घर में तेल ही नहीं है। और मम्मी से कह रही थी कि जिमी कंद हम बनाएंगे लेकिन उबला हुआ। मम्मी कहे ना ना 3 मा 13 मा इतना मुश्किलात से मिला है, अब ऐसा बनाओगी कोई खाएगा नहीं, इतनी मुश्किलात से मिला है तो वो गंदा हो जाएगा, इधर चला जाएगा, फिका जाएगा, फ़ायदा क्या। तो बड़ी मुश्किलात से इतना सा तेल, वैसे हमारे जीजी के तेल का ज़रूरत नहीं पड़ता, उनका तेल का सारा पैसा बच जाता है। पानी में बनाती हैं ना थोड़ू थोड़ू सा ऐसे ऐसे करके, तेल का ज़रूरत का है जी।
कुछ लोग तो भैया जिज्जी को सजेशन तक दे डालें कि जो तुम अपनी हेल्पर लगाई हो ना, उससे बोला करो हाथ से रगड़ रगड़ के पोछा लगाओ तब एकदम चमक जाएगा, हैं। नहीं तो वो ऐसे जैसे तुमको बातन में उलझाए रहती है और ऐसे लल्लो चप्पो करके चली जाती है, इसीलिए तुम्हारी फर्श इतना गंदा है। अरे भाई का आप लोग बताते रहते हो, का हमारे जिज्जी को तुम लोग अनजाना समझे हो, हैं? उसको बहुत अच्छे से पता है कब कहाँ का, ये सब का कंटेंट है भाई साहब, हैं। तुमने इतनी बात कर दी उसके लिए वही बहुत है। देखो एक भी कमेंट डिलीट नहीं करा है, क्योंकि इस समय व्यूज़ का भाई साहब अकाल पड़ा है, इसीलिए, समझ गए ना। चलिए जी अभी के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे एक नई का वीडियो में, तब तक के लिए टाटा। जिज्जी, छोटकन्नी जिज्जी, अरे सुनो, कहाँ कैसे फ़ोन पे लगी पड़ी हो, वीडियो कॉल चल रही है, तनिक से सुनो, आज रिएक्शन वालों को कैसे तौलोगी हैं, आज मतलब उनको का बनाओगी, इस बारे में भी थोड़ा सा हमको आइडिया दे दे तो हम भी थोड़ा तैयारी कर लें, हैं। <laughs>